गाय माता ने बताया कि ये सात काम खुले में करने से गरीब रहते हैं। प्रिय बंधुओं, आज मैं आपको बहुत ही काम की बातें लेकर आया हूं। यदि इन्हें आपने अपने जीवन में उतार लिया तो आप कभी रोग शोक से तो ग्रसित नहीं होंगे, आपके ऊपर कभी गरीबी भी नहीं आएगी। वे सात बातें कौन सी हैं, आइए सुनते हैं इस वीडियो के माध्यम से। मित्रों, कभी-कभी हम जाने अनजाने में कुछ ऐसे काम कर जाते हैं जो दुख दारिद्र्य लाने वाले होते हैं, या फिर हम बीमार पड़ जाते हैं, लाखों रुपए हमारे उपचार में खर्च हो जाते हैं और हम गरीब होते चले जाते हैं। कहते हैं दरिद्रता मनुष्य के लिए सबसे बड़ा दुख होता है। इसलिए हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि जो धन और जो काम धर्म विरुद्ध हो उन्हें ना करें। ऐसे धर्म का आचरण ना करें जो भविष्य में दुखदाई और समाज विरुद्ध हो। यदि हम लोग इन विशेष बातों को ध्यान में रखें तो रोग और गरीबी से बच सकते हैं। इस संबंध में मैं आपको एक गाय माता का प्रसंग सुनाता हूं। बंधुओं, पूर्व काल की बात है, चक्रापुरी गांव में एक बड़ा ही निर्धन परिवार रहता था। उस परिवार में तीन प्राणी रहते थे। एक पांच वर्ष का बालक था जिसका नाम था नंदू और दो उसके माता पिता। बालक की छोटी आयु में ही उसके पिता का देहांत हो गया। बालक की मां अपने बेटे को लेकर अपने भाई के घर चली आई। उसने सोचा कि कुछ दिन भाई के सहारे रहकर काट लूंगी, तब तक बेटा कुछ सयाना हो जाएगा और बड़ा होकर वो कुछ कामकाज कर लेगा तो जीवन आराम से गुजर जाएगा। बेटे को लेकर जब वो भाई के घर पहुंची तो उसके भाई ने उस दिन तो उसे अपने घर में रखा, लेकिन उसकी स्त्री ने जब उनको लेकर घर में कलेश मचाया तो उसने बहन के लिए एक पुआल की झोपड़ी बना दी और कहा, बहन तुम अपने बेटे को लेकर इस झोपड़ी में रह लो, मेरी स्त्री घर में बहुत कलेश मचाती है। मित्रों, चोरी चुपके मैं तुम्हारी मदद करता रहूंगा। प्रिय बंधुओं, कहते हैं जब एक स्त्री का पति मर जाए और एक बालक का पिता, तो उनके ऊपर दुख का सबसे बड़ा पहाड़ टूट जाता है। भाई बंधु रिश्तेदार कोई सहायक नहीं होता, सब दुख के दिनों में ठोकर मार देते हैं। उस गरीब लाचार बहन के पास कमाने वाला कोई नहीं था। उसका भाई अपनी पत्नी की नजर बचाकर उन्हें कुछ राशन पानी दे जाता था और जब कभी उसकी स्त्री देख लेती तो वो उनके हाथों में से छीन कर रख देती थी। बेचारा भाई बड़ा लाचार था, अगर स्त्री की बात नहीं मानता तो वो घर में कलेश मचाती। उधर विधवा बहन का दुख भी नहीं देखा जाता। उस विधवा का बालक जब भी मामा के बेटे के साथ खेलने उसके घर पहुंच जाता तो वो उसे डांट कर भगा देती थी।
एक दिन लड़का अपने मामा के बेटे को दूध पीता देखकर अपनी माँ से आकर बोला, माँ मैं भी दूध पीऊंगा। बेचारी दुखिया माँ दूध कहाँ से लाती। उसने बेटे को समझाने के लिए चावल पीसकर पानी में मिलाकर दे दिए। बेटे ने दूध समझकर उसे पी लिया। इसी तरह लाचारी में उसने तीन वर्ष काट लिए। बेटा जब आठ वर्ष का हो गया तो वो अपने मामा की गाय चराने जंगल में ले जाने लगा। वो पूरे दिन गाय चराता और शाम को घर आकर सूखी रोटी खाकर सो जाता। उसके मामा की स्त्री इतनी दुष्ट थी कि बालक को एक गिलास दूध भी पीने के लिए नहीं देती थी। किसी ने सच कहा है कि मनुष्य के जीवन में मूर्खता तो सबसे बड़ा कष्ट है ही, उससे अधिक बड़ा कष्ट होता है शरीर का दुख, और सबसे बड़ा कष्ट होता है पराए घर में रहना। दुनिया में इससे बड़ा कोई कष्ट नहीं होता। मित्रों, एक दिन नंदू जंगल में गाय चराने ले गया तो उसने देखा कि उसकी गायों के झुंड के साथ एक कपिला गाय भी चर रही है। नंदू ने उस गाय के पास जाकर पूछा, हे गाय माता, तुम कहां से आई हो? आज से पहले तो मैंने तुम्हें इस जंगल में देखा नहीं। नंदू के पूछने पर कपिला गाय ने बताया, हे नंदू, मैं भगवान की इच्छा से तुम्हारा दुख दूर करने आई हूं। तुम्हारी मामी तुम्हें दूध पीने को नहीं देती है, इसलिए मुझसे तुम्हारा दुख नहीं देखा गया। आज से तुम मेरा दूध पी लिया करना, मैं रोज तुम्हें आकर दूध पिला जाया करूंगी। मित्रों, कपिला की बात सुनकर नंदू बड़ा खुश हुआ। उसने गाय के स्तनों को मुंह में लिया और पेट भर के दूध पिया। अब तो वो गाय हर रोज आकर नंदू को दूध पिला जाया करती थी। धीरे धीरे कुछ ही दिनों में नंदू हष्टपुष्ट हो गया। एक दिन नंदू पेड़ पर बैठा गाय चरा रहा था और उसी समय कपिला गाय उसे दूध पिलाने के लिए आई तो उस दिन नंदू ने दूध नहीं पिया और वो उदास हो गया। गाय ने पूछा, बेटा तुम आज उदास कैसे हो? तो नंदू बोला, हे गाय माता, मैं अपनी माँ के बारे में सोचकर उदास हूँ। वो बेचारी हर रोज मामी के ताने सुनती रहती है। मेरा मामा कुछ लाकर दे भी देता है तो वो स्वयं नहीं खाती, बल्कि मेरे लिए बचाकर रख लेती है कि मेरा नंदू गाय लेकर आएगा तो वो क्या खाएगा। मैं तो यहाँ तुम्हारा दूध पी लेता हूँ, पर वो बेचारी पूरे दिन घर में भूखी पड़ी रहती है। गाय माता बोली, बेटा तुम इस बात को सोचकर दुखी मत हो, जिसका कोई नहीं होता उसका ईश्वर होता है। इतना कहकर कपिला गाय नंदू को जंगल में अपने साथ बुलाकर ले गई और कहा, बेटा आज के बाद मैं यहां नहीं आऊंगी, मैं तुम्हारे भोजन के लिए कुछ व्यवस्था किए दे रही हूं। गाय माता ने जंगल में एक पेड़ बता दिया। उस पेड़ पर बहुत सारे फल लदे हुए थे। गाय माता बोली, बेटा जब भी तुम्हें भूख लगे तुम इस पेड़ से फल तोड़कर खा लेना और कुछ फल अपनी मां को ले जाना। जो फल तुम अपनी मां को ले जाओगे उनमें से एक फल सोने का बन जाएगा, उससे तुम अपने घर का खर्च चलाना। इतना कहकर गाय माता चली गई। नंदू उस पेड़ से फल खाता रहा, खाता रहा और उसने कुछ फल अपनी मां के लिए रख लिए। जब वो फल लेकर घर पहुंचा तो उसने देखा कि उन फलों में एक फल सोने का बन गया है।
यह देखकर नंदू बड़ा खुश हुआ। उसने फल ले जाकर अपनी मां को दे दिए। अब तो नंदू उस पेड़ से जो भी फल लाता था उनमें से एक फल सोने का बन जाता था। इस प्रकार नंदू और नंदू की मां का जीवन बिल्कुल ही बदल गया। नंदू धीरे धीरे काफी धनी हो गया। नंदू की जिंदगी में अचानक से इतना बड़ा बदलाव देखकर उसकी मामी बड़ी हैरान थी कि आखिर इन्हें कौन सा गड़ा धन मिल गया है जो ये दिन पर दिन धनवान बनते जा रहे हैं। अब तो कारण पता करना ही होगा। यही सोचकर नंदू की मामी नंदू के वन में चले जाने के बाद उसकी मां के पास आकर बैठकर मीठी मीठी बातें करने लगी और धीरे धीरे पूछने लगी कि वो इतनी विकसित कैसे होती जा रही है। नंदू की मां बड़ी भोली भाली थी। उसने सारी बात अपनी भाभी को बता दी कि नंदू मुझे रोज जंगल से फल खाने के लिए लाता है, उनमें एक फल सोने का होता है, उसे बेचकर हम अपना खर्च चला लेते हैं। सोने के फल की बात सुनकर उसके पेट में पानी हो गया। वो अपने घर गई। उसने अपने पति को समझाया कि वो भी आज जंगल में जाए और चुपके से देखते रहे कि नंदू किस पेड़ से फल तोड़कर लाता है। नंदू के जाने के बाद तुम भी उस पेड़ से फल तोड़ लाना। प्रिय बंधु, पत्नी के कहने पर नंदू का मामा भी अगले दिन जंगल में गया और छुपकर देखता रहा। दोपहर के समय जब नंदू को भूख लगी तो वो फल खाने के लिए उसी पेड़ के पास पहुंच गया। फल खाता रहा, खाता रहा और थोड़े से फल अपनी मां के लिए पोटली में बांध लिए। नंदू के जाने के बाद उसका मामा भी उसी पेड़ के पास पहुंच गया और पेड़ के सारे फल तोड़ लाया और फल लेकर जब घर पहुंचा तो उसमें कोई भी सोने का फल नहीं था। नंदू का मामा समझ गया था कि धन भी परमात्मा जरूरत के हिसाब से देता है, जिसको आवश्यकता नहीं वे अधिक धन इकट्ठा कर लेते हैं, वो धन उन्हें सुख नहीं देता अपितु दुख देने लगता है। मित्रों, रोज की तरह अगले दिन भी नंदू उस पेड़ पर फल खाने को गया तो उसने देखा कि उस पेड़ पर कोई भी फल नहीं लगा है, सारे फल कोई तोड़ ले गया है। उस दिन नंदू को भूखा ही रहना पड़ा। तभी वही कपिला गाय नंदू के पास आई और नंदू को उदास देखकर बोली, बेटा तुम आज किस लिए उदास हो? नंदू ने सारी बात बताई कि आज वो उस वृक्ष पर फल तोड़ने गया तो सारे फल कोई तोड़ ले गया, वृक्ष पर एक भी फल नहीं था। गाय माता ने बताया कि बेटा उस पेड़ के सारे फल तुम्हारा मामा तोड़ ले गया, तुम्हारी मां ने ये बात तुम्हारी मामी को बता दी थी। गाय बोली, बेटे आज मैं तुम्हें छह ऐसी बातें बताऊंगी जो तुम्हारे जीवन में बहुत काम आएंगी। पहली बात, अपने धन के विषय में किसी से भी चर्चा नहीं करनी चाहिए। दूसरी बात, अपने कमाई का जरिया भी किसी को नहीं बताना चाहिए। आपके पास कितना धन है और उसे कैसे कमाते हैं, इस बात की चर्चा किसी को भी नहीं बतानी चाहिए, वरना डाह करने वाले लोग उसके धन को नष्ट करने या हड़पने का प्रयास करेंगे। अपने धन के विषय में दूसरों से कहने का अर्थ है अपनी कमाई का जरिया नष्ट करना और अपने शत्रुओं की संख्या में वृद्धि करना। धन के लालची उसे रात दिन हानि पहुंचाने का प्रयास करेंगे। तीसरी बात है कर्तव्य, सलाह और पहले से किए हुए विचार को गुप्त रखना चाहिए। चतुर वही व्यक्ति होता है जिसके ये तीनों काम कोई समझ नहीं पाता, बल्कि काम पूरा होने पर ही उनके समझ में आता है। चौथा काम, स्त्री से प्रेम प्रसंग हमेशा एकांत में ही करना चाहिए। पांचवा काम, भोजन। भोजन हमेशा अकेले में ही करें, क्योंकि आपके घर के भोजन से लोग अनुमान लगा लेते हैं कि यह कितना अमीर है और कितना गरीब। अगर कोई अच्छा भोजन करता है तो भी जलने वाले लोग उसे अच्छा खाना खाता नहीं देख सकते, वे उसे गरीब बनाने का प्रयास करेंगे। पांचवा काम है खुले में शौच ना करें। कहते हैं अपनी या वृक्ष की छाया के ऊपर गौ, सूर्य, अग्नि, वायु, गुरु और द्विजातीय पुरुषों के सामने कभी मलमूत्र त्याग ना करें। जुते हुए खेत में, अन्न से संपन्न भूमि में, गौओं की गौशाला में, जन समाज में, मार्ग के बीच में, नदी आदि तीर्थ स्थानों में, जल या किसी जलाशय के किनारे और शमशान में मलमूत्र त्याग करने वाला सदैव गरीब रहता है, उसे रोग शोक घेर लेते हैं। और छठवीं बात, अपने मान अपमान सम्मान की बातें किसी के सामने ना कहें। मित्रों, इतना कहकर गाय माता ने नंदू को कुछ धन दे दिया और कहा, जाओ इस धन से अपनी मां की सेवा करना और जो मैंने तुम्हें बातें बताई हैं उन्हें अपने जीवन में लागू करना, तुम कभी दुखी नहीं रहोगे। मित्रों, इतना कहकर वो गाय दिव्य लोक को चली गई। वो गाय स्वयं माता लक्ष्मी थी जो भगवान की प्रेरणा से नंदू का दुख दूर करने आई थी। मित्रों, ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में बताना। मिलते हैं अगली बार नई कहानी के साथ, नई चर्चा के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।